गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज आपकी third poem on his blindness हम लोग आगे पढ़ेंगे। इसके पहले की क्लास में हम लोग ने थ्री स्टैंजास पढ़ लिए हैं इस पोएम के, जिसमें हम लोगों ने क्या पढ़ा था? हम लोगों ने ये पढ़ा था कि इस पोएम में ऑन हिज ब्लाइंडनेस जिसका नाम है, जिसके पोएट जॉन मिल्टन हैं, वो अंधे हो चुके हैं। वो फोर्टी फोर ईयर्स की एज में ही अंधे हो गए थे और अंधे होने के बाद वो क्या महसूस कर रहे हैं क्या क्या बातें उनके मन में आ रही हैं, वही उन्होंने इस पोएम में लिखा है। तो उस पोएम में वो ये कहते हैं कि आ, कैसे मैं अपने आधे जीवन के पहले ही अपने मैंने आँखों की रोशनी खो दी है। और अब क्या होगा, जो भगवान ने मुझे टैलेंट दिया है, पोइटिक टैलेंट, यानी जो कविता लिखने की जो इनके अंदर एक ये गुण था, एक क्वालिटी थी, अब उसका क्या होगा? क्यों? क्योंकि अब तो ये अंधे हो गए हैं तो अब इनके लिए कविता लिखना बहुत मुश्किल होगा। तो ये उस बात की चिंता कर रहे हैं। और उसके बाद एक बात की और इन्हें चिंता होती है, वो ये होती है कि जब ये मृत्यु के बाद भगवान के सामने पेश होंगे, ईश्वर के समक्ष जाएँगे और भगवान इनसे पूछेंगे कि तुमने अपने जीवन में क्या किया, इनका अकाउंट मांगेंगे, तो ये क्या दिखाएँगे? क्योंकि इनके पास तो ये तो कुछ कर नहीं पाएँगे, तो इनके पास कुछ दिखाने को नहीं रह जाएगा, कुछ भी अकाउंट इनको प्रेजेंट करने को नहीं रह जाएगा। लेकिन बाद में ये सोचते हैं कि ऐसे इंसान से जिसकी भगवान ने रोशनी छीन ली है, क्या ऐसे इंसान से भगवान किसी भी तरह की परिश्रम या कोई भी काम करने का क्या उम्मीद करेंगे? क्या भगवान ऐसे इंसान से जो अंधा हो चुका है, क्या उससे उम्मीद करेंगे उसने अपने जीवन में कोई कार्य किया हो? लेकिन जब ये सारी चीज़ें पहले तो ये कहते हैं, लेकिन बाद में ये जो गुस्सा कर रहे हैं भगवान पे, वो उनके अंतःकरण से एक आवाज़ आती है और उनके वो सारा गुस्सा कम हो जाता है। इनके अंतःकरण इनसे बोलता है कि भगवान को किसी की सेवा की ज़रूरत नहीं है। कि मतलब जो ये कहते हैं मैं पोइटिक टैलेंट से सेवा करूंगा, तो भगवान को किसी की सेवा की ज़रूरत नहीं है। और जो ईश्वर की, ईश्वर के द्वारा दी गई खुशियाँ या दुख जो भी हो, उसको जो इंसान अच्छे से स्वीकार कर लेता है, वही इंसान ईश्वर का सच्चा भक्त होता है। यहाँ तक हम लोगों ने पढ़ लिया था। अब आगे हम लोग लास्ट स्टैंजा पढ़ेंगे, उसमें इन्होंने क्या कहा? His estate is kingly, thousands at his bidding speed and post over land and ocean without rest. They also serve who only stand and wait. क्या कह रहे हैं? जैसा कि मैंने बताया कि इन्होंने कहा कि ईश्वर द्वारा दिया गया, चाहे वो खुशियां हों चाहे वो दुख हो, जो इंसान उसको सहन कर लेता है वही इंसान सुखी है। लेकिन क्या कह रहे हैं ये? आगे आगे ये कह रहे हैं कि सिर्फ़ इतनी ही बात नहीं है। आगे ये है कि ये कह रहे हैं क्यों? क्योंकि ईश्वर का जो स्टेट है, जो भगवान का साम्राज्य है इट्स किंगली ये बहुत बड़ा है, राजाओं जैसा है। थाउजेंड्स एट अ स्पीडिंग स्पीड यानी हज़ारों लोग उनकी बिडिंग स्पीड बिडिंग स्पीड यानी उनके मुँह से कहते ही वो तुरंत एक्टिव हो जाते हैं। मतलब भगवान के पास लोगों की कमी नहीं है, उनकी बात मानने वाले बहुत लोग हैं, जो एंजल्स हम लोग मानते हैं ना, कि हज़ारों एंजल्स हैं जो एक बार उनके कहते ही तुरंत उनके लिए सब कुछ करने को तैयार हो जाते हैं। And post over land ocean without rest और ये एंजल्स क्या करते हैं? मतलब चाहे कहीं पे भी वो जा सकते हैं। मतलब भगवान की बात को मानने के लिए वो आसमान आसमान पे, धरती पे, ओशंस पे, कहीं पे भी जाके भगवान के द्वारा किया गया, कहा गया जो भी कार्य है वो करने को तत्पर रहते हैं, वो भी विदाउट रेस्ट मतलब बिना किसी आराम किए वो बिल्कुल तत्पर रहते हैं हर तरह का कार्य करने के लिए। They also serve who only stand and wait और क्या कह रहे हैं? कि जैसा कि जॉन मिल्टन ने शुरू में ही कहा था कि मैं तो पोइट्री से भगवान को सर्व नहीं कर पाऊँगा, यानी मैं कविता नहीं लिखूँगा तो ईश्वर की सेवा नहीं हो पाएगी। लेकिन ये क्या कह रहे हैं कि सेवा वो भी करते हैं जो स्टैंड एंड वेट, यानी जो लोग ईश्वर की इच्छा को स्वीकारते हैं। कहने का ये मतलब है कि ईश्वर द्वारा जो भी किया जा रहा है, लोग कहते नहीं कि चलो हम जो भी होगा हम भगवान पे छोड़ते हैं। तो ऐसे लोग भी जो इस ईश्वर द्वारा दी गई हर चीज़ों को खुशी से अपनाते हैं, वो सब भी ईश्वर की सेवा ही करते हैं। यानी जो इंसान इंतज़ार करता है कि भगवान जो करेगा अच्छा करेगा, या फिर ईश्वर पे आस्था रखता है, ईश्वर में विश्वास रखता है, ऐसा इंसान भी ईश्वर का सेवक ही है। मतलब ऐसे लोग भी ईश्वर के सेवक होते हैं। तो ये हमारी पोएम यहीं पे समाप्त होती है।